जारो पूछो कितना मुश्किल है एक बदन को ढोना हलकान हुए तो साई को पीछे छोड़ के आए हैं का एक मंदर पैदा करती थी कम उम्री उसकी वस्ल का एक मंदर पैदा करती थी हिज्र के डर से माथे पर्दो बोसे चोड़ के आए हैं बहुत बहुत शुक्रिया और एक मतला चंद इशार देखेगा कि यूही जगडा करके मर जाएंगे एक दिन कहते हैं मकतल से घर जाएंगे एक दिन आप उसके पीछे बाहर जाएंगे एक दिन अब उसके पीछे बाहर जाएंगे एक दिन बहुत बहुत शुक्रिया और एक मतला चंद इशार देखेगा कि इक शियर पढ़ो हम समझेंगे फिर रक्स करेंगे हम दोनो एक शेयर पढ़ो हम समझेंगे फिर रक्स करेंगे हम दोनो यानी की मानी खोलेंगे फिर रक्स करेंगे हम दोनो बहुत बहुत शुक्रिया कि यानी की मानी खोलेंगे फिर रक्स करेंगे हम दोनो एक लड़की कोने में बैठी खो जाती मेरी गजलों में गजलों से बहलाएंगे फिर रक्स करेंगे हम दोनों और यह शेयर की वसल का खर्चा बढ़ जाएगा बढ़ जाने दो यानी की दिल्ली से बनार्ष जाएंगे फिर रक्स करेंगे हम दोनों गालों को खीचे फिर बोले तो चिला उठता हूं मैं ऐसी हरकत कोई और करे तो चिला उठता हूं मैं और ये शेयर की एक किनारे डूबे सूरज एक किनारे हम्दो प्रीमी ऐसा एक मंदर जीने को हर पल मरता रहता हूँ मैं उसकष्टी को एक किनारा मिल जाएगा ऐसे कैसे जानी एक रकीब को वो तितली जिसके मरता हूँ मैं यानि एक रकीब को वो तितली जिसके मरता हूँ मैं और एक मतला एक शेयर देखेगा कि इल्जाम लगा कर रो देने की आदत थी तुमको और बिछडने की कितनी अच्छी आदत थी तुमको खुशक निगाहों से एक ख़आब मेरे दस्त में खो जाएंगे खुशक निगाहों से ख़आब मेरे दस्त में खो जाएंगे यानि आखों को नम करने की आदत थी तुमको यानि आखों को नम करने की आदत थी तुमको और एक मतला शेयर पढ़के मैं अपनी जगह लूँगा की एक लड़का जो की तस्वीर गुमा में देखा करता है और सितम है की तस्वीर खिजा में देखा करता है और सितम है की तस्वीर खिजा में देखा करता है और ये शेयर की एक बच्ची जो एक बरस पहले गिर के मर जाती है उसका चहरा भाई रोजकुमा में देखा करता है बहुत बहुत शुक्रिया